अलो दोस्तो कैसे हैं आप सब आज इस वीडियो में आप सभी के लिए ऐसे ब्रांड की तरफ से स्मार्ट फूल लेकर आया हूँ जो की है दोस्तो टेक्नो अब इसके स्मार्ट फून दोस्तो हमारे चैनल पर आपको बहुत ही कम देखने को मिलते हैं लिकिन कई बार जब होते तो बहुत ही धमाकेदार होते हैं तो उसी तरही से दोस्तो टेक्नो ने अपना लेटेस्ट फूल लांच कर दिया टेक्नो का स्पार्क 10 5G और 5G के साथ आता है तो यह लेटेस्ट लांच हो गया इस वीडियो में इसके अन्बॉक्सिंग करके आपको दिखाऊंगा कि आपक एक नया स्मार्टफून प्रचेस करने की सोच रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगा चैनल को ताकि नए वीडियो आप तक इसी तरीकी पहुंचती रहें चले दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं बॉक्स के बारे में ब्लू कलर में मिलता है 14-15,000 के आसपास लेकिन जो इसका एक्ट्वल प्राइस है वो है दोस्तो 13,000 तो यह आपको मिलेगा दोस्तो 13,000 का अब दोस्तो अभी जो ना हाल फिलाल में जितने स्मार्टफून से उपर ही लॉंच हो रहे हैं बताद 10,000 के बजट में अब तो आप बहुती कम हैं तो अन्बॉक्स करते ही दोस्तो सबसे पहले आपको मिल जाता है फून इसका डिटेल लूक हम अभी देखेंगे इसके बाद दोस्तो आपको जो है यह कुछ इस तरीके से पैकिंग मिल जाती है इसकी और इसको ओपन करते ही दोस्तों यहां पे जो है कुछ यूजर मिलता है तो कुछ इस तरीके से दोस्तों इसका कवर दिया गया है सिंपल टांसपेरेंट बाकी यह फून मेरे पास दो कलर्स में मैं आपको देहाँ हूं इसके अनर आपको कॉलर भी कौन सा बढ़ी है मिलता है टाइप सी केबल दी गई है तो केबल आपको अच्छी दी का चार्जर होता कम से कम क्योंकि प्राइज भी कम नहीं है 13000 के आसपा से तो काफी बढ़िया रहता तो चार्जर आपको दोस्तों 18 वाट का ही देखने को मिलता है तो इस दोस्तों रेट के साब से मुझे नॉर्मल ही लगी तो बॉक्स की जो कंटेंट से वो तो इसके प्र इव जी का पैटन कुछ इस तरी के साब को मिलता है जो बहुत ही जादा कमाल का लगता है यह कलर तो थोड़ा ब्लैक टाइप का इसमें आपको जो इतना अंदाजा नहीं होगा लेकिन नाइट की रिफ्लेक्शन फिर भी इसके वैक पनल पे भी बहुत ही बढ़िया देखन यहां पर दोस्तों आपको इसी के बराबर में जो नीची की तरफ इसी अंदे के अंदर दोस्तों आपको एक और जो है सर्कल टाइप को मिल जाता है जाता है दो कैमरे नीची की तरफ आपको यह जो बहुत ही जाद आजीम लगता है मतलब इस जागा पर जाद आतर यह तो तोड़ा अजीब ही लग रहा है क्योंकि ऐसा बीच पे कैमरा जो है किसी भी स्मार्टफून में आजकल की मार्गेट में तो दोस्तो देखने को नहीं मिलता अभी जितने भी स्मार्टफून लॉंच हो रहा है और यह रहा दोस्तो इसका ब्लैक टाइप का कलर अब दो आजए दो क्वेटा में लागी दोस्तो इह पर आपको कुछ इस तरह की सा आपको डिजाइन मिल जाता है जो की काफी बड़िया लगता है अगर आप इसको ऐसा अगुआ करते है को स्कूरियों में यह प्लेट और देखने में काफी जादा बढ़िया है वैसे काफी क्लासि तोड़ा सा मुझे इसका कैमेरी की जो पॉजिशनिंग है वही थोड़ी अजीब लगी और मतलब ऐसा लगा रहा है कि फिंगर पेंट स्कैनर तो नहीं है और काफी बाहर भी निकला हुआ है और जो यह जादा अजीब लग रहा है बीच में मतलब बीच में तो हई चलो चीज तो चल जाएगी लेकिन थोड़ा बाहर निकला हुआ है इस वजह से जो दोस्तों और जादा इसकी फील हो रही है कुछ इस तरीके से अगर आप इसको ऐसा साइट से देखिए कवर वगर लगा के दिखा फाइनल लुक क्या है इसका क्यूंकि आपको बिन कवर के तो यूज करना नहीं होगा बेन कवर के यूज भी बात करना होने स्क्रैचिस आ सकते हाला कि डिजैन की क्यूलिटी प्लास्टिक के टाइप की मिलती है लेकिन बड़िया क्यूलिटी स्क्रैचिस वगर एक तम नहीं आएंगे तो दोस्तों कवर लगाने के बाद इसका पैटन कुछ इ देड़े कैमरे 14, 13 और 14 प्लस के अंदर वो चीज जो थोड़ी सी वैसी तो फील्ड मी आरी कुछ यूनीक ही लग रहा है दोस्तों इसका डिजाई तो वैससा हम ऐसे लिगा सकते कि आईफून की तरह लग रहा है देखने में बागी दोस्तों डिजाइन काफी जादा करेंट होती तो और बढ़े रहता क्योंकि आप इस पर फून पर हाथ रखके बात करेंगे ने तो आपको ऐसा लगेगा यार उंगली पर यहां पर क्या टकरा यह प्लेन होना चाहिए तो कुछ ऐसे सा जो होता है आपको अपनी दोस्तों अगर आपको आदत है वैसे जादत जो सरकल टाइप का जो है कैमरे इसके इंदर दिया गया है और इसके साथ दोस्तों जो पैटान है बैक साइट पर कलर है वो तो मुझे परसनली बहुत जाद बढ़िया लगा डिजान तो इसका नूट आउट बहुत जाद अच्छा है थोड़ा साज जो कैमरी की पोजिशन थोड़ी सी और बढ़िये उससे लेकिन इसके अंदर आपको 13,000 में IPS HD प्लस दिस्प्ले दी गई है एमोलिट डिस्प्ले इसके अंदर आपको दोस्तों नहीं दी गई और फूल एच्टी प्लस डिस्प्ले भी इसके अंदर आपको नहीं मिलती तो यह मुझे काफी बढ़ स्मूध है या फिर नहीं तो दोस्तो अन हो चुका है हमारा टेक्नो का स्पार्क 10 5G अब इसके अंदर दोस्तों आपको जो यूसे अंदर मिलता है कुछ इस तरह कैसे मिल जाता है आप ऐसे ऊपर की तरह स्वाइब करेंगे आपको सारी अप्लिकेशन मिल जाएंगी तो चल तो आपकी पसंद के O liksom करता है कि आपको टेक्νο के फून से उसके लगते हैं इसके फिचरेश अगर आपको देखने में अच्र लग रहा है य फिर नहीं तो दोस्तो यह न दो आपकी पसंद के ऊपरिमेटर करता है वागी डिस्प्लें के अंदर मैं आपको सैटिंग से जाक देखने को नहीं मिली तो इस चीज़ को लेकर मुझे स्मार्टफून परसनली काफी जादा बढ़िया लगा बागी इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी मैं आपको करीब से दिखा देता हूं बिल्कुल फूल ब्राइटनिस करके तो डिजाइन तो इसके अंदर आपको मिलत आपको डिस्प्ले के काफी बढ़िया मिल जाते हैं हां अगर फूल एटनी पलस डिस्प्ले होती तो और इसका हम जो कोई भी ध्यान नहीं देता है इस चीज को और हमने भी इतनी अन्बॉक्सिंग करी 2000-2000 प्लस वीडियो हो चुकी है दोस्तो चैनल पर लेकिन आज तक जो इस चीज को पर इतना फोकस नहीं कर रहा वह है दोस्तो सिम जेक्टर टूल जो समझाग कर रहा है इसके नहीं सिम निकाल नहीं सकते अब सुई वही तो एन्य हमारे पास लेकिन काफी इंपोर्टेंट इसके नहीं सिम निकल सकता तो दोस्तो लेफ्ट साट पर आप देखींगे इसको तो यहां पर आपको सिम के ट्रे दी गई है डेडिकेटिट सिम स्लॉट मिल जाता है तो दोस्तो दो सिम काट एक मेमरी काट तीन चीज़े एक साथ जो आप लगा सकते हैं तो यह चीज़े सिके इंदर आपको काफी बढ़िया मिल जाती है और यह 5G फूल है तो यह चीज़े स्केंदर है कमाल की तो अगर आपको वा आ यह देखने में और दोस्तों नीची की साइट साथ देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headfull jack मिल जाता है, type c port दिया गया है, right side साथ देखेंगे, तो volume के buttons और power के buttons से इस तरफ, fingerprint scanner 200 side में मिल जाता है, दोस्तो, fingerprint scanner की speed में आपको check करवाता हूँ, वाकि इसको मैं setup कर लेता हूँ, और reading speed भी आपको इसकी ठीक-टाक मिल जाती है, मैं काफी जल्दी से read कर रहा है, एसे काफी slow, तो जल्दी से setup कर आपको इसकी speed दिखाता हूँ, दोस्तो कैसी आपको मिलती है, आपको face unlock तो इतनी जल्दी setup करा है, क्या स्पीड है मुझ तो मतर्ड़ दन लगने लगा कि उतनी जल्दी इतनी जल्दी जल्दी तो यहां पर दोस्तो आपको इसकी instant ही मिलती है, मतलब ऐसा नहीं कि कोई lag type का feel हो रहा है, बाखी face unlock को देखते हैं जो इसने photo खीचाना है एक दम तो face unlock भी दोस्तो काफी सही से जो एक दम चेहरा में आपकी तरफ कर रहा हूँ तब भी जो ऐसा unlock कर रहा है, इसने तो मतलब आईफून को भी fail कर दिया, बाखी ऐसा होना नहीं चाहिए कि side से भी unlock हो जाए क्योंके properly अगर scan हो तो वह चीज काफी बढ़िया रहती है, कम से कम आखे तो कम सकंधे देख लाए के आउ अगी अग्या वादा चले इसने इसको मेरा फोटो दिखा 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 दिए अब देखता हूं एक बार ट्राइक इक सेल्फी लेते जंदी से चलो ऐसा तो नहीं हो आपको फोटो से उनलोग हो रहा है तो वह चीज देखने को नहीं मिलती तो वैसी कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन दॉस्तों यह साइट से भी एक तम इंस्टेंटली उनलोग कर रहा है अच्छीज तो बहुत ही कमाल की इसकी बात करें दोस्तों इसकी रहम और श्टोरेज के बारे में तो इसके इंदर आपको त्यरहा हजार में दी गई है आप यह उसको बढ़ा सकते हैं तो काफी चीज बात करें जूबल मेज़ा आपको जो सरा ऑखने मिलजा इसके बारे में आप इसको restart करके देखते हैं सबसे पहले वैसे दोस्तों इसके अंदर आपको प्रोसेसर सही दिया गया है और दे डिक्कत नहीं होगी थोड़ी बहुत आपको गेमिंग करनी है दिक्कत नहीं होगी बाकि अगर आपको पर्फोमेंस की वज़ेसे समार्टफून खरीदना है तो दो तक पहुच गए तो 15,000 में आपको और बढ़िया स्मार्टफून भी मिल जाते हैं अगर आपको गेम अगरा जादा खेने हैं लेकिन स्पीड को लेकर मुझे इसके अंदर भी कोई दिक्कत देखने को नहीं को नहीं काफी फास्टी वर्क कर रहा है और अभी हाल फिलाल में ज दोस्तो मुझे इसकी परफॉर्मेंस काफी बढ़िया लगी एप उपनिंग टाइन भी दोस्तो इसका आपको काफी फास्ट मिल जाता है एक दम क्विकली ओपन कर लेता है एपस को तो यह चीज काफी जादा बढ़िया है तो स्पीड को लेकर बिल्कुल भी आपको ऐसी को आराम से मिल जाएगा तो वैसी कोई खास दिक्का देखने को नहीं मिलेगी बाकि दोस्तों के साथ आपको जो चार्जर मिलता उस चीज को लेकर ही मुझे कमी लगी के 33 वाट का चार्जर बॉक्स के अंदर हो तो तो और जादा बढ़िया रहता इसी के साथ दोस्तों बात क चाहिए फून के अंदर नॉर्मल के मेरे सापका काम चल जाएगा तो वह चीज देखने को मिली मुझे इसके अंदर पर्फॉमेंस के मेरे की नॉर्मल मिल जाती है डे लाइट के अंदर फोटो जो इतनी बढ़िया सही पर्फॉम नी करेंगा इंडोर फोटो अगर आपको content जीजएसे ईचियुत नहीं में कर तो ईसी कोई मुझे खास परफॉमेंस देखने अउने को 29 तो जाधर लाइट के अंदर आपको फॉमेंस बढ़िया मिल जाएगी लाइट के अंदर पर्फॉमेंस anytime एंग 16 दिक्ार्ट को नहीं होगी लो लाइट के अंदर थोड़ी से आपको दिक्कत होगी बाकि दोस्तो अबимо खाए से के वजय से इस बज़टने नियुती अपरदी आपको दॉसरे अदे ऐसे स्मार्टों मिल लाखते है वस्त जादा बढ़ немного इसा पड़ीया नहीं करेड़ा है लगल il तो यह चीज़े बढ़िया लगती हैं और आपके लिए इंपोर्टेंट है तो आपके लिए इसको खरीज सकते हैं एक तो दोस्तो इसके अंदर आपको जो डिजाइन मिलता वो काफ़ जादा बढ़िया मिल जाता है लोकवार इस तो डिजाइन अगर आपको फाइव जी का दिकत नहीं होगी इसी के साथ दोस्तो इसके अंदर आपको जो है बैटरी बैकप भी बढ़िया मिल जाएगा तो यह सारी चीज़े तो काफी अच्छी है अब जो चीज़े मुझे थोड़ी इसके अंदर डाउन लगी एक तो चारजर 33 वाट का नहीं दिया गया 18 वाट का चारजर मिलता है यह चीज़ थोड़ी डाउन लगी दूसरा इसके अंदर कैमरी की परफॉमेंस आपको जो है एवरेज मिलती है तीसरा दूसरा इसके अंदर आपको IPS HD प्लस डिस्प्ले दी गई है फुल HD प्लस डिस्प्ले नहीं मिलती तो यह चीज़े थोड़ी नॉर्म इचा रहेगा अगर आपको इसका डिजाइन पसंद आया तो यह 5G के आपकी रिक्वायर्मेंट फुल्फिल कर देगा 5G आप इसके अंदर अच्छे से चला सकते तो वह चीज़ इसके अंदर आपको बड़िया मिलती है कि यह 5G फून है यह इसका सबसे मेन फैक्टर है अगर आपको कोई और फून पसंद आ गया तो वह चीज़ नीचे कमेंट करके बता दिएगा मैं पूरी कोशिश करूँगा आपकी पसंद की वीडियो पी जल्दी ले कराने की आपके लिए वीडियो दोस्तों कर आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक कर जाएगा चैनल पर आप नहीं है सब्सक्राइब आपने नहीं कर रहा तो सब्सक्राइब कर लिजे ताकि नए वीडियो आप तक पहुच्छते रहें इसके लग दोस्तों वीडियो अगर आपको helpful लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरू करेगा वाटसेप और फेस्बुक पर चले मिलता है अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाबाई